क्या आप जानना चाहते हैं एक्सिस बैंक के अंदर एज ए फ्रेशर कितनी सैलरी मिलती है, साथ ही साथ ऑफिस टाइमिंग क्या है और कौन से इंसेंटिव हैं, कौन से बोनसेस हैं, करियर हमारा किस साइड जा सकता है अगर हम यहाँ पर जॉब करेंगे, पोस्ट कोई भी हो सकती है, लेकिन हाँ एक्सिस बैंक कैसा है और फर्स्ट सैलरी हमें कितनी मिलती है, सब कुछ आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। इंटरेस्टेड हो देखते रहिए। मेरा नाम जुनैद है और स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सिर्फ चार टॉपिक के ऊपर। नंबर एक यह है कि हम इस बैंक के अंदर ऐसे जॉब कैसे ले सकते हैं, और सेकंड है कि सैलरी कितनी है और इंसेंटिव क्या है, थर्ड है ऑफिस की टाइमिंग कितनी है, फोर्थ की अगर मैं बात करूँ तो वह है क्वालिफिकेशन एंड स्किल्स, मतलब कौन सी क्वालिफिकेशन चाहिए हमें यहाँ पे जॉब लेने के लिए और कौन सी चीज़ें हमें करनी आनी चाहिए। वीडियो के लास्ट में एक इंपॉर्टेंट मैसेज रहेगा आप सभी के लिए, तो प्लीज़ उसको ज़रूर देखिएगा। चलिए हम पहले टॉपिक की बात करते हैं, how to get job in Axis bank. देखिए एक बैंक के अंदर जॉब लेने के लिए तीन तरीके हो सकते हैं बेसिकली। पहला तरीका जो है वो है एक्सिस बैंक की खुद की करियर की वेबसाइट है, आप उसके ऊपर जाएंगे, अपने रिज्यूम को अपलोड करेंगे, आपका नंबर आ सकता है। पूरी डिटेल वीडियो आई बटन में मेंशन कर दूंगा, आप देख सकते हो किस तरीके से अप्लाई करना है, रिज्यूम कैसा होना चाहिए, इन सारी चीज़ें, ठीक है। दूसरा जो बेस्ट तरीका है वो है रेफरेंस के थ्रू आप जा सकते हो। अगर आपको नहीं पता रेफरेंस क्या होता है तो मैं आपको बता दूं, किसी भी ऐसे जानने वाले से आप कह दो कि भैया हमारी जॉब लगवा दो जो पहले से एक्सिस बैंक में काम कर रहा है और वो कहीं ना कहीं सोर्स लगा के आपकी जॉब लगवा सकता है। अच्छा, एक्सिस बैंक के अंदर रेफरेंस के थ्रू जॉब लेने का एक फ़ायदा यह है कि अगर आप फ्रेशर हैं तो भी आपको जॉब मिल जाएगी और ज़्यादा इंटरव्यू आपका नहीं होगा, मतलब ज़्यादा सवाल जवाब नहीं होंगे और सैलरी भी ठीक ठाक रहेगी। तीसरा एंड लास्ट तरीका जो है वो ये है कि आप एक कंसल्टेंसी के थ्रू अप्लाई कर सकते हैं और जॉब ले सकते हैं। कंसल्टेंसी के थ्रू अप्लाई करने में फ्रॉड होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, तो प्लीज़ सतर्क रहें, सावधान रहें। और हाँ, जो बंदा आपसे पैसे मांग रहा है जॉब देने के लिए वो फर्जी है, उसको कहीं ना कहीं आप अवॉइड करिएगा, पैसे नहीं देने हैं, किसी भी तरीके से पैसे नहीं देने हैं। तो आप इन तरीकों से जॉब ले सकते हैं एक्सिस बैंक के अंदर। पॉइंट नंबर दो हमारे पास है ऑफिस टाइमिंग के एक बैंक के अंदर, आई I mean mean, जो प्राइवेट सेक्टर में है उसका जो ऑफिस का टाइम होता है वो कितना होता है। तो गाइज ये मैटर करता है आपकी पोस्ट के ऊपर कि आपने किन पोस्ट पे जॉब ली हुई है। मान लो आप एक सेल्स एग्जीक्यूटिव हैं या फिर ऑफिसर हैं या फिर मैनेजर हैं, सेल्स की मैं बात कर रहा हूँ ओनली, तो आपको कोई नहीं बोलेगा आप किस टाइम आ रहे हो किस टाइम जा रहे हो, उनको मतलब है आपकी सेल्स से। अगर आप लीड अच्छी लेकर आ रहे हो, बहुत अच्छे रिजल्ट दिखा रहे हो कंपनी को, तो कंपनी आपको बोलेगी नहीं टाइम के लिए। लेकिन अगर आपकी ड्यूटी है एक कैशियर की पोस्ट पे, तो भैया दस बजे आना ही पड़ेगा आपको, ठीक है। साढ़े नौ पे आके चीज़ों को सेटअप करना पड़ेगा, क्योंकि लोग लाइन में लगे हुए हैं, खड़े हुए। चाहे भले से एक्सिस बैंक हो या प्राइवेट बैंक हो, लोग उसलिए नहीं आते हैं बैंकों के अंदर अब ज़्यादातर। लेकिन फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आपकी पोस्ट एक ऐसी है जो इंडोर है तो आपको वहाँ पर टाइमिंग थोड़ा फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है, ये एक बात है।
और शाम को अगर मैं बात करूँ किस टाइम छुट्टी हो जाती है तो वही सात आठ बजे छुट्टी हो जाती है। लेकिन हाँ, ऑफिस की जो टाइमिंग होती है वो छः बजे तक ही होती है। उसके बाद भी लोग रुके रहते हैं क्योंकि जो प्रोजेक्ट होते हैं, जो काम होते हैं, वो कहीं ना कहीं पेंडिंग हो रखे होते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा बर्डन हो रहा होता है छाती पे। तो उस चीज़ के लिए कहीं ना कहीं आपको समझना पड़ेगा। बैंकों के अंदर एक्चुअली लंच नहीं होता है, लेकिन आप खाना खा सकते हो, वो आपको रोका नहीं जाएगा। अब तक हमने दो चीज़ें क्लियर कर ली हैं, एक है हमारा ऑफिस टाइमिंग और दूसरा था how to get job. अब है तीसरा नंबर क्वालिफिकेशन। देखिए, क्वालिफिकेशन और स्किल्स में जो चीज़ें मैं आपको बताऊंगा ये लगभग लगभग ज़रूरी हैं। अगर आपके पास नहीं है तो सीख लेना है, क्योंकि सीखे बगैर तो नहीं हो पाएगा। तो जी हाँ, अगर मैं बात करूँ क्वालिफिकेशन की, तो कहीं ना कहीं अगर आपने एमबीए किया हुआ है, बहुत अच्छी बात है, जॉब इजीली मिल जाएगी। एमबीए ना बहुत तरीके से होता है, आई I mean mean, बहुत सारे सब्जेक्ट के साथ हो रहा होता है। जैसे हम ट्वेल्थ क्लास में पढ़ते हैं तो हमारे पास कई सारे ऑप्शन होते हैं। हम आर्ट साइड से पढ़ सकते हैं, हम कॉमर्स लेकर पढ़ सकते हैं, हम साइंस साइड से पढ़ सकते हैं, हम मैथ से पढ़ सकते हैं। तो एमबीए में भी इसी तरीके से बहुत सारी कैटेगरी हैं, हर सब्जेक्ट में है, ठीक है। तो आप अगर एमबीए करने की सोच रहे हो तो कहीं ना कहीं एमबीए फाइनेंस से करना है या फिर मार्केटिंग से करना है बैंकिंग फील्ड के लिए, ठीक है, समझ में आ गई। अगर आप कहो तो भैया हमने तो एमबीए किया नहीं है तो हमारी जॉब नहीं लगेगी क्या? लग जाएगी। पोस्ट ग्रेजुएशन किया हुआ है इसलिए लग जाएगी। अगर आप कहते हो कि नहीं भैया हमने तो पोस्ट ग्रेजुएशन भी नहीं किया है तो ग्रेजुएशन किया हुआ होना ज़रूरी है। लेकिन आप कहते हो भैया हमने ग्रेजुएशन भी नहीं किया तो ट्वेल्व क्लास के लिए भी बैंक के अंदर जॉब होती है। और अगर मैं बात करूँ कि ट्वेल्व क्लास को कौन सी पोस्ट पे जॉब मिल रही है, तो आपको जो जॉब मिलेगी वो सेल्स की कैटेगरी में बहुत ही ईजिली मिल जाएगी। और यकीन मानिएगा कि सेल्स ऑफिसर से ज़्यादा पैसे कोई कमाता नहीं है, क्योंकि वो जो जॉब होती है वो होती है इंसेंटिव बेस, बोनस के बेस पे। अगर आपने सौ अकाउंट खोल दिए हैं एक महीने के अंदर और सौ अकाउंट खोलने के बाद आपको मिलता है फाइव परसेंट इंसेंटिव, ठीक है। तो अगर आपने बीस अकाउंट और खोल दिए तो फाइव परसेंट इंसेंटिव को आप लगा सकते हो कि क्या हिसाब किताब बैठेगा। अगर आपकी सैलरी पंद्रह हज़ार रुपये से भी स्टार्ट होती है और आप फाइव परसेंट इंसेंटिव वहाँ पे इंक्लूड करते हो तो सैलरी आपकी अच्छी खासी बैठ जाएगी। तो जी हाँ दोस्तों, ये पॉइंट था एजुकेशन का। बात करते हैं स्किल्स की। देखिए, प्राइवेट सेक्टर में स्किल के बेस पे काम ज़्यादा हो रहा होता है। गवर्नमेंट सेक्टर में भले ही परसेंटेज के ऊपर काम हो, लेकिन हाँ यहाँ पर जो आपको जॉब मिलेगी, इंटरव्यू क्रिएट कर पाएंगे आप, तो यहाँ पे लगने वाली हैं स्किल्स। कौन कौन सी स्किल्स आपको आनी चाहिए? सबसे ज़रूरी चीज़ है communication skills, Hindi also English. अगर लगता है कि इंग्लिश में नहीं आ रहे तो हिंदी में ही सीखो, सीखो, बात करना आना चाहिए। अब बहुत सारे लोगों के मन में एक सवाल आ रहा होगा कि भैया हम कम्युनिकेशन स्किल कहाँ से सीखें, तो उसके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में एक लिंक डाला है बुक का। आप कम्युनिकेशन स्किल्स के बुक को परचेज कर लीजिए, बहुत ही कम कीमत है, और जाके ख़रीद के पढ़ के सीख लो और जॉब ले लो। दूसरे स्किल्स की अगर मैं बात करूँ तो वो है बेसिक कंप्यूटर। बेसिक कंप्यूटर में power point, M S Excel, M S Word, email, Gmail, ये सारी चीज़ें आती हैं, तो प्लीज़ आप इसको सीख लीजिए। तीसरी स्किल्स हमारे पास है एक्चुअली ईमेल, ठीक है। ईमेल के अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं, सबको सीखना ज़रूरी है। ड्राफ्ट कैसे कर सकते हैं, एक लेटर लिखना है तो कैसे लिखेंगे, बैंक को एप्लीकेशन लिखनी है तो कैसे लिखनी है, किसी से लोन की रिकवरी के लिए मेल लिखनी है तो कैसे लिखनी है, ये सब कुछ आपको आना चाहिए। चौथी स्किल्स की अगर मैं बात करूँ तो वो बहुत ज़रूरी है। आपको सेल्स एंड मार्केटिंग की नॉलेज होनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपका काम इन्हीं चीज़ों से पड़ने वाला है। पांचवें पॉइंट की बात करूँ तो share market and current affair की नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। इनके बगैर चीज़ें थोड़ी अधूरी रह जाएंगी। अगर आपको नहीं पता कि शेयर मार्केट क्या है, स्टॉक एक्सचेंज क्या है, किसको क्या N E F T, N एनएफटी क्या होता है, ये सब कुछ आपको जानने की ज़रूरत है। और हाँ, करंट अफेयर की नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इंटरव्यू आप इन्हीं चीज़ों के बेस पे क्रिएट कर सकते हैं। ये था पॉइंट नंबर तीन, और इसमें हमने बताया है एजुकेशन और स्किल्स के बारे में। पॉइंट नंबर चार हमारे पास है सैलरी एंड इंसेंटिव। सैलरी बहुत ज़्यादा मैटर करती है आपके इंटरव्यू पे। इंटरव्यू अगर आपने बहुत अच्छे से दिया है, मतलब आपने सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से ब्रीफ करके बताया है, एचआर से रिलेट किया है, कहीं ना कहीं उसको आपने ऐसे खुश किया है, फ्रेंकली बातें की हैं, तो आपकी सैलरी बहुत अच्छी मिलने के चांसेस हैं। इंगेज कर पा रहे हो अगर आप एचआर की बातों से, बातों को, फिर आपको सैलरी अच्छी देखने के मिल जाएगी। अच्छी से सेंस कितनी भैया, तो मैं आपको अगर सिंपल भाषा में बताऊं तो पच्चीस हज़ार रुपये से स्टार्ट हो जाती है सैलरी, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से, और ये सैलरी नब्बे हज़ार एक लाख तक जाती है। ये मैटर करता है आपके इंटरव्यू पे कि कितना आपने उसको इंप्रेस किया है, आपने एचआर के सवालों को कितने अच्छे से बताया है। तो प्लीज़ इंटरव्यू की तैयारी बहुत अच्छे से करके जानी है। लास्ट पॉइंट बचता है इंसेंटिव। देखिए, जब आप इस इंटरव्यू में जाएंगे एक्सिस बैंक के अंदर तो आपसे एचआर पूछेगा, ठीक है, कि ये कैसे किया, आप कहाँ से आए हो, क्या करते थे, कैसे करते थे। तो आपको ऐसे चुप नहीं बैठना है उसके सामने, आपको भी कुछ चीज़ें पूछनी है। क्या पूछना है? इंसेंटिव के बारे में कि सर अगर मैं जॉब लेता हूँ तो मुझे इंसेंटिव कितना मिलेगा। कुछ ऐसे प्रोजेक्ट होंगे जिसमें आपको फाइव परसेंट इंसेंटिव मिलेगा, कुछ ऐसे प्रोजेक्ट भी होंगे जिसमें आपको ज़ीरो पॉइंट फाइव का इंसेंटिव मिलेगा, लेकिन हाँ इंसेंटिव अवेलेबल होता है, तो एचआर से पूछ लेना, ठीक है। और एक चीज़ और बता दूं, अगर आपकी जॉब लग जाती है और फिर आप किसी की जॉब दोबारा लगवाते हो अपने किसी जानने वाले को, तो आपको एक अच्छा बोनस मिलता है तीन महीने के बाद, ठीक है। और ये बोनस अपने आप में एक सैलरी के बराबर होता है, तो प्लीज़ लगवा दिया करो, ठीक है। तो दोस्तों ये था वीडियो आज का कम्युनिकेशन स्किल्स का। बुक खरीदना मत भूलिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाइए परचेज कीजिए। दूसरी चीज़ ये है, अगर आपको चाहिए इंस्टेंट रिप्लाई मुझसे तो इंस्टा पे फॉलो करना ज़रूरी है। मेरा नाम जुनैद है, यहाँ तक आ गए हो, सब्सक्राइब नहीं करते हो तो गलत बात है, कर लो, फ्री में होता है। और हाँ, नोटिफिकेशन बेल दबा लेना, उससे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा जब भी न्यू वीडियो आएगा। फिलहाल के लिए जय हिंद, खुदा हाफिज़।